नमस्कार दोस्तों, जब भी हम पॉलिसी लेने जाते हैं किसी एजेंट से तो हमारे मन में सवाल ज़रूर आता है कि हमें कौन सी पॉलिसी लेनी चाहिए और कौन सी पॉलिसी हमारे लिए सबसे अच्छा होगा। तो ये सारे सवाल आपके मन में जो आते हैं उसका आंसर इस वीडियो में मिल जाएगा। तो आपको अगर पहले से पता होगा कि कौन सा plan आपको लेना चाहिए तो बेहतर होगा डिसीजन लेने में। तो आ, आप इसको पूरा सुन लीजिए ताकि आपको कभी कोई दिक्कत ना हो। देखिए, सवाल इसलिए हमारे मन में आता है चूँकि हमारी ज़रूरतें अलग अलग होती हैं और Lic के plan भी अलग अलग हैं, उसके बेनिफिट भी अलग अलग हैं। अगर सब कुछ आपको पता होगा तो आप उसी अपने ज़रूरत के हिसाब से पॉलिसी में बेनिफिट के हिसाब से अपनी पॉलिसी आप ले लेंगे। तो देखिए, दो तीन तरह के plan होते हैं। एक होता है पेंशन plan Lic में, जिसे बोलते हैं जीवन उमंग। Lic का plan बता रहा हूँ, होल life plan बोलते हैं, जीवन उमंग 945 table नंबर। अगर आप चाहते हैं कि आपको जो है एक निर्धारित समय के बाद पेंशन मिलना शुरू करे और life टाइम पेंशन मिले और आपके न रहने पर वो पैसा आपके नॉमिनी को दे दिया जाए, तो आपको जीवन उमंग 945 table नंबर लेना चाहिए। इसमें 15 साल, 20 साल, 25 साल, 30 साल का plan है। जितने समय का आप पॉलिसी लेंगे प्रीमियम उतने दिन तक जमा करेंगे, उसके बाद आपका पेंशन शुरू हो जाता है। आठ परसेंट मिलता है पेंशन, जितना भी आपका अमाउंट होगा, सम इंश्योर्ड होगा, जितने की पॉलिसी लेंगे उतने का आठ परसेंट आपको रिटर्न मिलेगा हर साल। ठीक है, ये तो पेंशन की बात हो गई। अगर आप चाहते हैं कि आपको बीच बीच में कुछ पैसे रिटर्न मिले, चूँकि आपको ज़रूरत है कि आपका फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं है, आपको लगता है कि नहीं हम जो है पैसा जमा करेंगे लेकिन चार साल पाँच साल के अंदर एक बार पैसा बीच में मिल भी जाए ताकि वो कभी कहीं हमारे हेल्प में आ जाए, काम आ जाए, तो इसके लिए money back plan होते हैं। Money back plan आप ले सकते हैं। अगर आप एडल्ट हैं, लेना चाहते हैं तो twenty year money back plan एक है 920 table नंबर, जिसमें पंद्रह साल जमा करते हैं प्रीमियम, बीस साल के अंदर मेच्योरिटी मिल जाती है और पाँच पाँच साल पर रिटर्न आपको जो मिलता है वो मिलेगा ही। इसके अलावा एक 25 साल का money back plan है 921 table नंबर, इसमें 20 साल तक प्रीमियम देते हैं और इसमें 25 साल के अंदर सारी मेच्योरिटी आती है। इसमें भी आपको जो है बीच बीच में money back मिलता है। अगर आप बच्चों के लिए plan कर रहे हैं तो दो plan है, Jeevan Tarun और 934 table नंबर और child money back है 932 table नंबर। इसमें भी आपको जी, Jeevan Tarun में लास्ट के पाँच साल जो होते हैं हर साल प्रीमियम money back मिलता है और child money back में अट्ठारह साल जब कंप्लीट हो जाता है उसके बाद से जो है इसमें money back रिटर्न आता है, एक एक साल का अल्टरनेट दे करके आता है। तो अब आप इसको जब डिटेल जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल पे इस पर वीडियो हर एक जो मैंने नाम लिया money back का, endowment का, child money back का, सब पे वीडियो बना रखा हूँ, आप देख सकते हैं। या किसी पर विशेष तौर से आप चाहते हैं कि मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप कमेंट करिएगा, उस पर मैं आपके कमेंट के हिसाब से वीडियो उस पर ज़रूर अपलोड कर दूंगा। अब थोड़ा सा और आगे मैं बता दूं, यूलिप plan भी है Lic में। यूलिप plan जो है मैं रिकमेंड नहीं करता हूं बिना जानकारी के यूलिप लेना, चूँकि ये शेयर मार्केट से जुड़ा हुआ plan होता है। तो आप अगर शेयर मार्केट की जानकारी रखते हैं, फंडामेंटल या टेक्निकल इन्फॉर्म जानकारी रखते हैं, तो आपको जो है स्टॉक अपने से खुद सेलेक्ट करना चाहिए, उसमें ज़्यादा प्रॉफिट होता है। इसके अलावा इसमें कुछ सिंगल प्रीमियम plan भी होते हैं, जैसे आप चाहते हैं कि इकट्ठा एक बार हम जमा कर दें और आपको जो है उसका बेनिफिट मिले। तो इसके लिए जो है इसमें धन रेखा जैसे है, अभी नया plan आया हुआ है, इसको ले सकते हैं। इसके अलावा इसमें एक plan और बता दूं मैं, टर्म plan है। टर्म plan का मतलब होता है कि आपकी life पर रिस्क कवर मिलता है, मेच्योरिटी कुछ नहीं मिलती है। आप चाहते हैं कि आप प्रीमियम थोड़ा बहुत जमा करें, बहुत ही कम प्रीमियम देना पड़ता है, लेकिन आपको बेनिफिट ज़्यादा मिलता है। 10 लाख 20 लाख के लिए आपको प्रीमियम 500-600 रुपये ऐसे देना पड़ता है सालाना। तो आप चाहते हैं बहुत कम प्रीमियम दे करके एक रिस्क कवर मिले आपको। अगर आप खुदा न खास्ता आपकी life के साथ कोई अनहोनी होती है और आप नहीं रहे तो आपके नॉमिनी को, आपके घर वालों को पैसा मिल जाए, तो आप टर्म plan ले सकते हैं। लेकिन इसमें आपके रहने पर आपको मेच्योरिटी नहीं मिलेगा, सिर्फ आप प्रीमियम जमा करेंगे, ध्यान रखिएगा। तो ये टर्म plan है, आप ले सकते हैं। जीवन अमर 855, Jeevan Saral जीवन आठ सौ उनसठ, ये table नंबर है। इसमें endowment की बात करें, endowment plan होता है कि आप जब प्रीमियम जमा करते हैं तो कंटिन्यू 15 साल 20 साल की जो भी पॉलिसी होती है तो उस समय आपको कोई money back नहीं आता। लेकिन आप जब प्रीमियम कंप्लीट कर लेते हैं तो इकट्ठा आपको मेच्योरिटी 15 साल 20 साल जो भी plan होता है खत्म होने के बाद आपको मेच्योरिटी मिल जाती है, इसे endowment बोलते हैं। इसमें सब पॉपुलर plan जो है 914 endowment table और नौ Jeevan Anand 915 और Jeevan Lakshya 933 और Jeevan labh 936, इसमें से आप कोई भी plan कर सकते हैं। जिनकी एज ज़्यादा हो उनको Jeevan anand नहीं लेना चाहिए। जिसका जैसे पैंतीस चालीस साल, चालीस चालीस साल जिसका क्रॉस कर गया है ना, उनको Jeevan anand नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसमें प्रीमियम ज़्यादा लगता है। अगर एज आपकी ज़्यादा है, चालीस साल से चालीस साल या उसके आसपास, पैंतीस साल के ऊपर जा रहे हैं आप, तो आपको न्यू endowment 914 या आपको 936 Jeevan labh लेना चाहिए। Jeevan anand 35 साल या उसके नीचे है तभी आपको लेना चाहिए, पैंतीस के ऊपर लेने पे आपका प्रीमियम ज़्यादा लगता है इसमें। बाकी किसी भी plan पे आप जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करिएगा, मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा। इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट करके बता सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। Thank you so much.